पंजाब में बाड के कहर के बीच उस वक्त की बड़ी खवर सामने आ रही है जिहां पंजाब में अभी भी खत्रा बरकरार है ऐसे हम इसलिए कहरे हैं क्योंकि जो जानकारी सामने निकल कर आ रही उसके मताबग बताया जा रहा है कि भाकडा डाम में अचानक पानी का जो स्तर है वो बढ़ गया है जिहां भाकडा डाम में अचानक पानी का स्तर जो है वो बढ़ गया है आपको बता दे कि 1636 फीट के पार पहुंच चुका है पानी का लेवल भाकडा डाम का जो लेवल है वो खत्रे के निशान से 49 फीट दू आपको बता दे कि गोबन सागर ज्वील से 49,714 क्यूसिक पानी आया है जिस वज़े से पंजाब में हम कह सकते कि अभी भी खत्रा जो है वो तला नहीं है खत्रा बरकरार है बीते दिनों भी जो बताया जा रहा था जानकारी सामने निकल कर आ रही थी कि भाकडा डैम से पानी चोड़ने को लेकर जो मीटिंग हुई थी अभी नहीं चोड़ा जाएगा पारी लेकिन इसी बीच एहम खबर सामने आ रही है कि भाकडा डैम में अचानक पानी का लेवल जो है वो बढ़ गया है ऐसे में बाड के कहर के बीच ये एहम खबर है आपको बता दे इससे पहले ये कुछ दिर पहले आपको जानकारी दी थी कि मांसा जिले पर भी बाड का खत्रा जो है वो मंडरा रहा है आपको जानकारी दी थी कि मांसा के पास चांदपूरा बांध में दरार आ गई थी बताया जा रहा है कि घगगर में पानी के तेज बहाव की वज़े से दरार आई है जिसके चलते आज शाम तक कई गाउं में पानी भर सकता है सी बीज एक और एहम खबर जो हमने आप तक अभी पहुंचाई कि भाकड़ा दहम में भी अचानक पानी का लेवल जो है वो बढ़ गया है जो की एक चिंता का विशे है हुआ हुआ है हुआ है हुआ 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 है